हाई फ्रेंज मैं अमिद जेन आईटी गुरीजी में आपका स्वागत है दोस्तों मैं आज आपको बताऊंगा यूटूब में आप वीडियो कैसे डाउनलोड करोगे और उसको आप ओफलाइन कैसे देख सकते हों यह दोनों तरह के मैं आपको बताऊंगा और इसके लिए आप वीडियो को डाउनलोड कर सकते हों तो चलते हैं दोस्तों सबसे पहले यूटूब उपन करेंगे अपन उपन करने के बाद यह मेरे अकाउंट्स में जा रहा हूं मैं यहां पर आईटी लिखागा यहां पर टच करूंगा तो इसके बाद यह उप्शन्स आ रहे हैं इ इस डाउनलोड करेंगे डाउनलोड के अंदर डाउनलोड क्वालिटी सबसे उपर इसके अंदर ऑप्शन दियावा है 360 और 144 अगर इससे उपर आपको चीए तो इसकी प्राइम मेंबर से आपको लेनी पड़ेगी अगर आप साओ कि आस्क इस टाइम इस पे भी कर सकते हो त तो आपसे पूछेगा कि आपको कितने रेजुलेशन पर आपको डाउनलोड करना है इसके बाद है download over Wi-Fi only इसको आप on रखोगे तो जब आपका Wi-Fi on रहेगा तभी आपका वीडियो डाउनलोड होगा नहीं तो वो डाउनलोड नहीं होगा recommended download ये भी on रखना आपको इसके बाद अपन वापस बेक आजाएंगे इसके बाद जो भी आपको वीडियो डाउनलोड करना है मैं ये करता हूँ opinion trading से पैसे कैसे करना है इस वीडियो को अपन open करते हैं जैसे इसको cross करेंगे इसको वीडियो को तुमें कर देता हूँ पोच इसके बाद दी नीचे options आ रहे हैं अंदर लाइक डिसलाइक लाइब चेर शेर डाउनलोड इस डाउनलोड पर आपन टेप करेंगे इसके अंदर आपन सब मुझ रहा है कि आपको कितने resolution पर करना है 360 पर या 144 पर 360 पर अल्रेडी है इसके लगा अगर आपके पास prime membership है तो आप full HD और high quality में डाउनलोड कर सकते हो अगर आपके पास नहीं है तो इसमें medium पर 360 पर करके और डाउनलोड पर टेप कर देंगे अब देखो दोस्तों ये डाउनलोड हो रहा है ये डाउनलोड हो चुका है अब इसके बाद अपनको क्या करना है बेख करना है और library में जाना है library में आपको जाना है डाउनलोड पर ये डाउनलोड पर इस पर टेप करूँगा ये अपन ने last video ये वाला किया था नया तरीका वाला अपन सबसे पहले मैं आपको बताईता हूँ इसका वाइफाई और ये वाइफाई में आउफ कर दिया है ये मुबाईल डाटा भी आउफ कर दिया अब मैं आपको वीडियो चला के दिखाता हूँ इस वीडियो पर जाता हूँ ये चल रहा है इसको मैं आगे ड़ दिया चल रहा आराम से चल रहा आगे चल रहा है तो इस तरीके से दोस्तों जो भी आप वीडियो डाउनलूड करते हो वह आपके Android मोबाइल फॉन में सेव हो जाता है और वह किसी और फॉर्मेट में सेव होता है यह आपके नॉर्मल MP4 में या किसी और फॉर्मेट में सेव नहीं होता है वह किसी और फॉर्मेट में सेव होता है वह इसी YouTube के अंदर ही चल पाता है तो और आप इसको सर्च भी नहीं कर पाओगे बहुत सारे वीडियो बनाए हुए हैं, वो बोलते हैं कि गैलेरी में जाके सेव हो जाता है, लेकिन गैलेरी में जाके सेव नहीं होता है, आप सर्च करके देख लो आपको गैलेरी में वीडियो मिले गा ही नहीं, इसके अलावा वो किसी-किसी मोबाइल में Android के अंदर डिवा अंदर हो सकता है, किसी में सेव हो जाए, बाकि यह आपको मिले गा ही नहीं कहीं पर कि लोकेशन ही नहीं मिलेगी इसके, तो दोस्तों इस तरीके से आप अपने वीडियो को आप ओफ लाइन देख सकते हो, उसको डाउनलोड करके कहीं पर भी आप गया हो, वाँ पर कीजिए और सस्क्राइब कीजिए, अपने दोस्तों को सेर कीजिए, थेंक यू फर वाचिंग